प्रिय दोस्तों, यदि आपने प्रभु यीशु मसीह में नया जीवन प्राप्त किया है तो आप एक जीवित प्राणी बन गए हैं और आप उस जीवित प्राणी अर्थात कलीसिया के अंग बना दिए गए हैं। परंतु यदि अभी भी आप एक पुराना जीवन जी रहे हैं, एक मृतक अवस्था में जीवन जी रहे हैं, इसका मतलब यह है कि आप एक जीवित अंग के अंदर एक मृतक कोशिका के समान हैं, अर्थात आप एक कैंसर सेल के समान परमेश्वर की कलीसिया में जीवन व्यतीत कर रहे हैं। क्या आप जानते हैं कि इसके द्वारा से आप कलीसिया को कितना नुकसान पहुंचा रहे हैं? हमारा अध्ययन इस बात पर आधारित है कि परमेश्वर के लोगों का जीवन कैसा होना चाहिए, एक जीवित व्यक्ति का जीवन कैसा होता है। आइए इस अध्ययन में शामिल हो जाएं और जानें कि आप एक जीवित और जागृत अवस्था में कैसे जीवन व्यतीत कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, Satya Vachan कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आपकी उपस्थिति के लिए मैं आपकी सराहना करता हूं कि आप परमेश्वर से प्रेम के निमित्त प्रतिदिन इस अध्ययन में हमारे साथ शामिल होते हैं। आपकी उपस्थिति हमें प्रोत्साहित करती है और इसी कारण हम आपसे प्रतिदिन निवेदन करते हैं कि आप हमें फ़ोन के द्वारा सूचित करें कि आपने आज कौन सी आशीष प्राप्त की है या किस नई बात को आपने आज जाना है। आपका एक फ़ोन हमारे लिए बहुत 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 महत्वपूर्ण है। इन दिनों हम इफिसियों की पत्री पर मनन कर रहे हैं और कलीसिया के आकार या नक्शे को देख रहे हैं जो परमेश्वर ने बनाया है। कलीसिया एक जीवित प्राणी के समान है जिसमें जीवन है और वह जीवित पत्थरों से अर्थात हम विश्वासियों के द्वारा बनी है। अब यह बात सोचने की है कि यदि हम मृत अवस्था में हैं तो हम जीवित अंग के एक मृत कोशिका के समान हैं जिसे हम कैंसर सेल कह सकते हैं। आश्चर्य की बात यह है कि हम तो आत्मिक मृत्यु से जीवन में प्रवेश कर चुके हैं, तो पुनः हम कैसे मृतक हो सकते हैं? कारण है कि या तो हम जीवित नहीं हुए हैं या हम मृतक अवस्था को अधिक पसंद करते हैं। चलिए जानते हैं कि वचन हमें आगे और क्या कहता है इस विषय पर।
मेरे मित्रों, आइए आज हम अपने अध्ययन में आगे बढ़ें। जैसा कि आप जानते हैं कि हम देख रहे थे कि परमेश्वर ने मंदिर निर्माण के लिए मृतकों को चुना जो अपराधों और पापों के कारण मरे हुए थे और क्रोध की संतान थे। इफिसियों की पत्री दो अध्याय उसके तीन पद में हम पढ़ते हैं, इनमें हम भी सब के सब पहले अपने शरीर की लालसाओं में दिन बिताते थे और शरीर और मन की इच्छाएँ पूरी करते थे और अन्य लोगों के समान स्वभाव ही से क्रोध की संतान थे। मित्रों, पद एक से सात को समझने के लिए आवश्यक है कि हम जानें कि ये सातों पद यूनानी भाषा में एक ही वाक्य हैं। आम यूनानी भाषा को समझना तो आसान है, परंतु यह वाक्य साहित्यिक है। इसका अर्थ है कि पौलुस उस युग की प्रचलित यूनानी भाषा से अधिक अच्छी यूनानी जानता था। हम देख चुके हैं कि अध्याय दो अध्याय एक से जुड़ा हुआ है। अध्याय एक में पौलुस उद्धार की चर्चा करते हुए पद उन्नीस में परमेश्वर के महान सामर्थ्य की चर्चा करता है। यही सामर्थ्य मृतक पापियों को जिलाता है। अब अध्याय दो के पद एक में वह कहता है कि हम अपराधों और पापों में मरे हुए थे। वह वास्तव में आदम की मृत्यु के बारे में कह रहा है जो हम में आ गई। रोमियो की पत्री पाँच अध्याय उसके बारह पद में वह स्पष्ट कहता है, जैसा एक मनुष्य के द्वारा पाप जगत में आया और पाप के द्वारा मृत्यु आई, और इसी रीति से मृत्यु सब मनुष्यों में फैल गई, क्योंकि सबने पाप किया। आदम के पाप ने हमें पतित मनुष्य की संतान बनाया और हम सब में आदम का स्वभाव आ गया है। जी हाँ, यह एक भ्रष्ट स्वभाव है जिसमें परमेश्वर के लिए झुकाव नहीं है। मैं जब अपने मन परिवर्तन के बारे में सोचता हूँ तो उसे एक चमत्कार ही मानता हूँ। परमेश्वर मेरे जैसे मनुष्य को कैसे उद्धार प्रदान कर सकता था। मेरे पिता सिद्धांतवादी थे और सत्यनिष्ठा के लिए जाने जाते थे, परंतु वे विश्वासी नहीं थे और कलीसिया विरोधी भी नहीं थे। वह आराधनालय के द्वार में तो कभी कदम रखते नहीं थे, परंतु मुझे संडे स्कूल अवश्य भेजते थे और मैं जाना नहीं चाहता था। मेरे पिता की मृत्यु के समय मैं पैंतालीस वर्ष का था और मैं सेवा में था। फिर भी मैं संसारिकता में बह जाता था। मैं प्रत्येक अधिकार से बचने के लिए दूसरे शहर में भाग जाना चाहता था। वहां मेरी मित्रता एक ऐसे व्यक्ति से हुई जिसका पुत्र मर गया था और मुझ में उसे अपना पुत्र दिखाई देता था। वह मुझे ऐसी ऐसी जगह ले गया जहां एक व्यक्ति को नहीं जाना चाहिए। मुझे घर की याद सताने लगी और मैं घर लौट आया। आज मुझे समझ में आता है कि घर की याद आना परमेश्वर की ओर से ही था, अन्यथा शैतान की विजय होती। मैं परमेश्वर के लिए और परमेश्वर की बातों के लिए मृतक था। उस समय किसी ने मुझे समझाया कि मुझे मसीह यीशु के द्वारा शांति मिल सकती है। यह कैसा अद्भुत था। मैं तो कहूंगा कि यह एक चमत्कार है। मैं तो परमेश्वर से दूर भाग रहा था क्योंकि मैं अपराधों और पापों में मरा हुआ था। आदम तो उसी दिन आत्मिकता में मर गया था जिस दिन उसने परमेश्वर पर विश्वास त्याग उसकी आज्ञा तोड़ी। वह परमेश्वर से दूर हो गया और छिप भी गया। वह परमेश्वर की प्रतीक्षा नहीं करता था। आज के प्राकृतिक मनुष्य की यही दशा है। यह मानना कि मनुष्य में आत्मिक चिंगारी है और वह परमेश्वर की प्रतीक्षा करता है, सर्वथा भ्रम है। मेरे मित्रों, जिस दिन आदम ने आज्ञा तोड़ी उसी दिन वह परमेश्वर के लिए मर गया, उसकी बातों के लिए मर गया। शारीरिक रूप से तो वह 900 वर्ष बाद मरा था, परंतु उसने परमेश्वर के लिए ललकना समाप्त कर दिया था। वह परमेश्वर से अलग हो गया था। मृत्यु मनुष्य को परमेश्वर से अलग ही तो कर देती है। शारीरिक मृत्यु आत्मा को देह से अलग कर देती है। हम आत्मा को अलग होते नहीं देख सकते, हम केवल मृतक शरीर देखते हैं। इसी प्रकार आत्मिक मृत्यु परमेश्वर से अलग होना है। पाप करने के बाद मनुष्य शारीरिक और मानसिक रूप से तो जीवित था, परंतु वह आत्मिक मृत्यु में था, परमेश्वर से अलग। उसने वही मृतक स्वभाव अपनी संतान में पहुंचाया। केवल पवित्र आत्मा ही मनुष्य के विवेक को पाप के प्रति निरुत्तर होने हेतु प्रेरित कर सकता है, जो न आप कर सकते हैं और न ही मैं कर सकता हूं। केवल और केवल परमेश्वर का आत्मा कर सकता है। मुझे एक ऐसी कलीसिया का पास्टर होने का सौभाग्य प्राप्त हुआ जहां महान प्रचारक सेवा कर चुके थे।
मैं प्रशंसनीय काम करना चाहता था और परमेश्वर का महिमान्वयन करना चाहता था। जब मैं टीवी कक्ष से निकलकर प्रचार मंच पर जाता था तो यही प्रार्थना करता था, हे प्रभु परमेश्वर, मैं जानता हूँ कि मैं असहाय और निकम्मा हूँ। मैं एक कब्रिस्तान में प्रचार करने जा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ बैठे अनेक जन अपराध और पाप में मरे हुए हैं। हे प्रभु, यदि पवित्र आत्मा काम करे तो मैं सामर्थी हो जाऊंगा। मृतक केवल पवित्र आत्मा की आवाज ही सुन सकते हैं। प्रभु यीशु ने अपने शिष्यों से सहायक भेजने की प्रतिज्ञा की थी। यूहन्ना रचित सुसमाचार 16 अध्याय उसके 8 पद में लिखा है, वह आकर संसार को पाप और धार्मिकता और न्याय के विषय निरुत्तर करेगा। क्या आप जानते हैं कि हम एक कब्रिस्तान में रहते हैं? मनुष्य मृतक हैं। एक प्रसिद्ध न्यायाधीश कभी इस प्रकार प्रचार करता था, आज के जीवित प्राणियों में लाखों हैं जो कभी नहीं मरेंगे। उसके पीछे पीछे एक महान प्रचारक प्रचार करता चलता था, आज के जीवित प्राणियों में लाखों हैं जो मरे हुए हैं। वह न्यायाधीश की तुलना में सही था। लाखों करोड़ों मनुष्य अपराध और पाप में मरे हुए हैं। जी हाँ, एक वृद्ध पुरुष से पूछा गया कि कब्रिस्तान क्या है। उसने कहा, कब्रिस्तान वह स्थान है जहां मृतक रहते हैं। आज के संसार की यही परिभाषा है। मेरे मित्रों, अपराध वह है जो आदम ने किया था। उसने परमेश्वर की सीमा पार की थी। पाप का अर्थ है लक्ष्य से चूक जाना। हम परमेश्वर के मानकों में खरे नहीं उतरते हैं। हमारी यही दशा है। हम अपराधों और पापों में मृतक हैं और शैतान के सामर्थ्य में सक्रिय हैं। यह उद्धार पाने से पूर्व की हमारी छवि है। इस संसार में प्रत्येक उद्धार से रहित मनुष्य एक पुतले की तरह है। मेरे मित्रों, हमारे अतीत का वर्णन मनमोहक नहीं है। हम इस संसार की आत्मा में चल रहे थे। हम संसार के समाज, सभ्यता और जीवन शैली को अपनाए हुए थे। हम आकाश के राजकुमार के अनुसार चल रहे थे।
जो आज्ञा न मानने वालों को शक्ति देता है। यह शैतान है जो मनुष्य की अगुवाई करता है। आज जब विश्वासी संसार से अलग होने की बात करते हैं तो उनका अभिप्राय दैहिक, संसारिक और अभक्तों से अलग होना होता है। खोए हुए संसार का पाप वास्तव में मानसिक और आत्मिक पाप होता है और ये मेरे विचार में शारीरिक पाप से बढ़कर हैं। याकूब के पत्र चार अध्याय उसके एक से चार पद में लिखा है, तुम में लड़ाइयां और झगड़े कहाँ से आ गए? क्या उन सुख विलासों से नहीं जो तुम्हारे अंगों में लड़ते भिड़ते हैं? तुम लालसा रखते हो और तुम्हें मिलता नहीं, इसलिए तुम हत्या करते हो। तुम डाह करते हो और कुछ प्राप्त नहीं कर पाते, तो तुम झगड़ते और लड़ते हो। तुम्हें इसलिए नहीं मिलता कि मांगते नहीं, तुम मांगते हो और पाते नहीं, इसलिए कि बुरी इच्छा से मांगते हो, ताकि अपने भोग विलास में उड़ा दो। हे व्यभिचारिणियों, क्या तुम नहीं जानती कि संसार से मित्रता करनी परमेश्वर से बैर करना है? अतः जो कोई संसार का मित्र होना चाहता है वह अपने आप को परमेश्वर का बैरी बनाता है। मेरे मित्रों, रविवार को बहुत लोग आराधना में ऐसी पवित्रता से आते हैं जैसे कि वे संसार से अलग हों, और सोमवार के दिन वे इस संसार में ऐसे लीन हो जाते हैं जैसे अन्य सांसारिक मनुष्य तथा पैसों के पीछे भागने लगते हैं और अपने स्वार्थ में और अपने लालसाओं में उड़ाते हैं। याकूब यही तो कह रहा है, विश्वासी को इन सब बातों से मुक्ति मिल गई है। यूहन्ना इसी बात को इस प्रकार कहता है, पहला यूहन्ना की पत्री दो अध्याय उसके पंद्रह से सत्रह पद में आइए पढ़ें। तुम न तो संसार से और न संसार में की वस्तुओं से प्रेम रखो। यदि कोई संसार से प्रेम रखता है तो उसमें पिता का प्रेम नहीं है, क्योंकि जो कुछ संसार में है, अर्थात शरीर की अभिलाषा और आंखों की अभिलाषा और जीविका का घमंड, वह पिता की ओर से नहीं परंतु संसार ही की ओर से है। संसार और उसकी अभिलाषाएं दोनों मिटते जाते हैं, पर जो परमेश्वर की इच्छा पर चलता है वह सर्वदा बना रहेगा। जी हाँ, आज अनेक मनुष्य कहते हैं कि वे घोर पाप में नहीं हैं। लोग कहते हैं, नहीं, मैं ऐसा पाप नहीं करता।
मैं अन्यों की नाई न तो जीवन जीता हूँ और न ही वैसा आचरण करता हूँ। डॉक्टर कैम्बेल मॉर्गन एक प्रश्न पूछते थे, क्या आप उनकी नाई जीवन जीना चाहते हैं? क्या आप टीवी पर मनुष्य को पाप करता देखना चाहते हैं? क्योंकि इस प्रकार आप इन कुकर्मों को उनके स्थान में करना चाहते हैं। उड़ा पुत्र की कहानी मेरे विचार में गणमान्य इसलिए है कि उसका प्रचार ऐसा है। आपने एक बात पर ध्यान दिया होगा कि प्रभु यीशु ने उड़ाव पुत्र के पापों का उल्लेख नहीं किया है। मैंने ऐसा प्रचार सुना है कि प्रचारक उड़ाव पुत्र को एक रात्रि क्लब से दूसरे रात्रि क्लब, एक मधुशाला से दूसरी मधुशाला, एक वेश्यालय से दूसरे वेश्यालय में ले जाता था। कुछ पवित्र जन ऐसा प्रचार सुनने से प्रसन्न होते हैं क्योंकि वे पाप का आनंद ले सकते हैं। यूहन्ना जब कहता है संसार से प्रेम न रखो, तो उसका कहने का अर्थ यही था कि संसार को देखकर भी लालसाओं की पूर्ति न करो। क्या आप संसार से ऐसा प्रेम करते हैं? आप इसके बारे में कैसी अनुभूति करते हैं? मेरे मित्रों, मैंने अपने जीवन में समुद्र कभी नहीं देखा था। जब मैं कन्याकुमारी आया तो वहां समुद्र के बीच एक अति मनोरम स्थान बनाया गया था। हम उसे देखने गए और जब लौट रहे थे तो हमारी नाव ज्यों-ज्यों दूर होती जा रही थी, त्यों-त्यों वह आंखों से ओझल होता जा रहा था और अंततः विलोप हो गया। मुझे वह अच्छा तो लगा, परंतु मुझे उससे दूर होने का दुख नहीं था। मैंने अपनी पत्नी से कहा कि इसी प्रकार मुझे आशा है कि मैं संसार के प्रति ऐसा ही दृष्टिकोण रखूंगा। मेरे विश्वासी मित्रों, क्या आप वास्तव में कलीसिया को उठा ले जाने के लिए मसीह यीशु के आगमन के अभिलाषी हैं? यह एक अति उत्तम चर्चा का विषय है, परंतु मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछना चाहूंगा। क्या आप इस संसार को त्यागते समय रोएंगे क्योंकि आप इसमें ऐसे मगन हैं? क्या आप अपनी नौकरी में या व्यापार में या घर में या क्लब में या सांसारिकता की कलीसिया में मगन हैं?
शमौन पतरस ने संसार की ऐसी ही व्याख्या की है। दूसरा पतरस की पत्री दो अध्याय उसके पंद्रह और सोलह पद में आइए पढ़ें। लिखा है, वे सीधे मार्ग को छोड़कर भटक गए हैं और बौर के पुत्र बिलाम के मार्ग पर हो लिए हैं, जिसने अधर्म की मजदूरी को प्रिय जाना, पर उसके अपराध के विषय में उल्हाना दिया गया। यहाँ तक कि अबोल गधी ने मनुष्य की बोली से उस भविष्यद्वक्ता को उसके बावलेपन से रोका। यह भटके हुए संसार का चित्रण है। क्या आप परमेश्वर की संतान होकर इस परिदृश्य में फिट बैठते हैं? मसीह यीशु को ग्रहण करने से पूर्व हम आकाश के अधिकार के हाकिम की इच्छा के अनुसार चलते थे, जो शैतान है। वह हमें शक्ति देता था। हम परमेश्वर और धन दोनों की सेवा नहीं कर सकते। हम जिसके अधीन हो वह हमारा स्वामी होता है। एक विश्वासी को भी चुनाव करना है कि वह किसकी सेवा करेगा। कुछ लोगों के विचार में परमेश्वर की सेवा करने का अर्थ है सांसारिक वेशभूषा और मनोरंजन का त्याग करना और स्वतंत्रवादी शिक्षाओं से दूर रहना, परंतु यह अलग होना नहीं है। मैं तो यही सुनता हूं, आपका जीवन कड़वाहट, घृणा, स्वार्थ से पूर्ण है, तो ऐसी बातें किसी काम की नहीं, क्योंकि यही तो घोर पाप है। इनमें हम भी सब के सब पहले अपने शरीर की लालसाओं में दिन बिताते थे। ध्यान दें, पौलुस कहता है हम, अर्थात वह भी, वह भी इसी समूह में अपने को गिनता है। इसे इस प्रकार समझ सकते हैं, जिनमें हम सबकी जीवन शैली अर्थात लालसाएं, शरीर की अभिलाषाओं एवं विचारों में जी रहे थे और सबके समान क्रोध की संतान थे। दुर्भाग्य से विश्वासी उस पुराने स्वभाव में जीवन बिता रहे हैं। वे सांसारिक मनुष्य का जीवन जी रहे हैं। उनका जीवन अभक्ति के सिद्धांतों से प्रेरित है और शैतानी बातों के नियंत्रण में है। मैं एक बार एक विशिष्ट विश्वासी व्यापारी के घर गया। उसने मुझे अपना घर दिखाया और अपने बच्चों की प्रशंसा की तथा अपने मान सम्मान की चर्चा की, परंतु प्रभु यीशु के साथ अपने संबंधों की लेश मात्र भी चर्चा नहीं की। वह जीवन जिसमें संसार का सब कुछ हो और प्रभु यीशु न हो तो उसमें कुछ समस्या अवश्य है। अध्याय दो के इस भाग में पौलुस कलीसिया और विश्वासियों का वर्णन कर रहा है।
जो पूर्व काल, वर्तमान और भविष्य से संबंधित है। आप भावी कहने वालों के अनेक विज्ञापन सुनते और देखते हैं जो आपके सुंदर भविष्य की भविष्यवाणी करते हैं। मुझे अचंभा इस बात पर होता है कि वे स्वयं तो अपनी रोटी कमा नहीं पा रहे हैं, परंतु अन्यों का भविष्य अवश्य देख सकते हैं कि वह सुंदर होगा। मेरे मित्रों, विश्वासियों को ऐसों के पास नहीं जाना है। हमें तो परमेश्वर ने हमारा भविष्य बता दिया है और साथ ही हमारा वर्तमान और अतीत भी। आज मैं आपसे जानना चाहता हूं, क्या आज आप उस परमेश्वर के निकटता में हैं या आज भी आप सांसारिक जीवन जी रहे हैं? मेरे प्रियो, यह अति अनिवार्य है कि हम अपने जीवन में झांक करके देखें, अपने आप को जांचें और परखें, ताकि हम सचमुच में सच्चे परमेश्वर का अनुसरण कर सकें। प्रभु आप सबको आज के इस अध्ययन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे।
दोस्तों, बाइबल कहती है कि जो परमेश्वर का जन है या व्यक्ति है, अर्थात जिसने जीवन को, अनंत जीवन को प्राप्त कर लिया है, वह पाप कर ही नहीं सकता। हम मक्खी देखकर उसे निगल नहीं सकते। यही है इसका अर्थ। आपके लिए पाप कैसा है? क्या आप उसमें आनंद लेते हैं या उससे घृणा करते हैं? यह केवल शारीरिक नहीं, पर मन और आत्मा की बात है। आपके अंदर पाप को लेकर क्या भावनाएँ हैं, यह बहुत महत्वपूर्ण है। हमने मसीह को प्राप्त कर जीवन में प्रवेश कर लिया है, तो जीवन प्रदर्शित होना चाहिए, दिखना चाहिए, और उसका प्रमुख स्थान है हमारा दैनिक जीवन में उसका अभ्यास। शारीरिक मृत्यु का अर्थ है आत्मा और प्राण का देह से अलग होना, और आत्मिक मृत्यु का अर्थ है मानव का या मनुष्य का परमेश्वर से सदा काल के लिए अलग होना। हम परमेश्वर से मिलाए जा चुके हैं और यदि फिर से हम पाप में जीवन जीते हैं तो हम आत्मिक आत्महत्या कर रहे हैं। दोस्तों, हम संसार से अलग नहीं हो सकते, पर हम सांसारिकता से अलग जीवन जी सकते हैं। यह कठिन जरूर है, परंतु परमेश्वर हमें ऐसा जीवन जीने की सामर्थ्य प्रदान करता है। आइए प्रार्थना करें कि हम ऐसा ही जीवन जिए जिससे परमेश्वर की इच्छा पूरी होती है और प्रकट होती है कि हम आत्मिक तौर पर जीवित हैं। प्रभु आप सबों को आशीष दे। आइए प्रार्थना करें।
हमारे स्वर्गीय पिता, हम धन्यवाद देते हैं हमारे उद्धारकर्ता प्रभु यीशु क्रिस्ट के नाम से कि आपने अद्भुत रीति से प्रभु अपने वचनों से हमें तृप्त किया है। पिता, हम धन्यवाद देते हैं कि आपका वचन हमें हर एक जीवन के पहलू के लिए शिक्षा प्रदान करता है। हमारी इस प्रार्थना है प्रभु, आप सहायता करें। विशेष तौर पे हमारे सभी दर्शकों के लिए विनती है जो आज हमारे साथ इस अध्ययन में शामिल हैं। प्रभु, उन्होंने आपको प्राथमिकता दिया है, उन्होंने अपने जीवन में आपके वचन को प्राथमिकता दिया है। प्रभु, हमारी प्रार्थना है कि आपका अनुग्रह उन पर हो। आज हम विशेष तौर पे विनती करते हैं प्रभु, हमारे उन सब दर्शकों के लिए जो स्वयं या उनके परिवार के कोई व्यक्ति बीमारियों से लड़ रहे हैं, जूझ रहे हैं। प्रभु, अनेक हमारे भाई और बहन ऐसे हैं जो अपनी बीमारियों के लिए प्रार्थना करते हैं। प्रभु, आज आपके दास होने के नाते, आपके सेवक होने के नाते हम उनके लिए विनती करते प्रभु, वे जहाँ भी हैं, चाहे घर में, अस्पताल में या किसी अन्य जगह में, प्रभु आप अपना हाथ बढ़ाकर उन्हें छू लें। प्रभु, आप यहोवा राफा परमेश्वर हैं, आप उन्हें चंगाई दें प्रभु जी, उनके जीवन को, उनके शरीर को पुनः वैसा कर दें प्रभु जी जैसा पहले था। प्रभु, आप में वो सामर्थ है जो आप पूरा कर सकते हैं पिता। प्रभु, जो उन्हें मेडिकेशन दिया जा रहा, जो दवाइयां दी जा रही हैं, प्रभु उस पर अपनी आशीष का हाथ रखें और अनुग्रह करें पिता कि आपके ये लोग आपके अनुग्रह से चंगे हों। प्रभु, प्रार्थना सुनने के लिए धन्यवाद देते हैं, विनती यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। दोस्तों, आपके पास कौन से ऐसे प्रार्थना के विषय हैं जिसमें आप चाहते हैं कि हम आपके लिए प्रार्थना करें? तो कृपया उन्हें हमें लिख भेजें ताकि हम नियमित तौर पर आपके लिए प्रार्थना करते रहें। प्रभु आपको अनेक आशीषों से परिपूर्ण करें और हाँ, प्रभु के साथ बने रहें।
पिछले कार्यक्रम के प्रश्न का उत्तर है डी, पुनरुत्थान की। परमेश्वर विश्वासियों को मसीह की पुनरुत्थान की सामर्थ प्रदान करता है। आज का प्रश्न है, एक आत्मिक रूप से मृतक मनुष्य किसकी आवाज सुन सकता है? ए, मनुष्य की, बी, पवित्र आत्मा की, सी, पास्टर की, डी, ओझाओं की। मित्रों, इस प्रश्न का उत्तर हमें कल सुबह छह बजे से पहले विकल्प ए, बी, सी या डी के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ nine six five one four three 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 nine seven पर sms या व्हाट्सएप करें। सभी विजेताओं को विशेष पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे। धन्यवाद।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।